साबुन लगाकर नहाना धोना क्यूं जरूरी है? मैले कपड़े केवल पानी से ही साफ क्यूं नहीं हो जाते? कमीस के कॉलर को साबुन से रगड़ कर ही क्यूं धोना पड़ता है? आज बात साबुन की, पानी से उसके बहुत अनोखे रिष्टे की. आज पता करते हैं, कैसे करता है साबुन काम? How does soap work? दुनिया में कितनी तरह के साबुन मिलते हैं? हाथ धोने के, नहाने के, बरतनों के लिए अलग, कपड़ों के लिए अलग? असल में मानव ने बहुत साल पहले ही साबुन बना लिया था. माना जाता है कि 2800 वर्ष इसा पूर्व, मतलब आज से कोई 4000 वर्ष पहले साबुन का पहला रूप बना लिया गया था. वो था पश्वों की चर्बी और राख का मिश्रन. अब ये तो नहीं मालुम कि उस समय पता था कि नहीं कि ये मिश्रन साफ क्यूं करता है, लेकिन इसे प्रयोग जरूर किया जाता था. आज हम समझेंगे साबुन कैसे करता काम? साबुन का काम तो चीजों को साफ करता है. इसे समझते हैं साबुन की बनावट समझ कर. साबुन के अणु को अगर देख पाते तो देखता कुछ ऐसा. एक लंबा अणु जिसकी एक तरफ सिर, दूसरी तरफ दूम. मज़े की बात ये कि साबुन की सिर वाली तरफ पानी को पकड़ती है, उसकी दोस्त. लेकिन दूम वाली तरफ को पानी बिलकुल पसंद नहीं, वो उससे दूर रहती है. साबुन की दूम का दोस्त काम? समझने के लिए एक और प्रयोग. साबुन को पानी में डालो तो वो घुल जाता है. साबुन को तेल में डालो तो भी वो घुल जाता है. लेकिन पानी और तेल साथ आएं, तो क्या होता है? पहले डाला तेल और फिर डाला पानी. तेल तुरंट आया उपर और पानी नीचे. पानी और तेल में जरा भी दोस्ती नहीं. दोनों एक दूसरे से अलग ही रहते हैं. और यही है मुसिबत. सारा मेल, शरीर पर, हाथों में, कपड़ों में या बर्तनों पर? सब मेल होता है तेलिये. चिकना, सिर्फ पानी से धोईंगे, तो भला साफ कैसे होगा? साफ करता है साबुन, और कैसे करता है? देखते हैं अब. पानी पर तेर रहा है तेल, दोनों अलग-अलग. दोस्ती नहीं है ना? लेकिन डाला साबुन और मिलाया? तो हो गई तेल की परत गायब, मिल गए दोनों. साबुन तो मानो तेल और पानी के बीच में आकर उनकी दोस्ती करा देता है. साबुन के काम के तरीके दो. ये समझते हैं बानी की सतह पर चलने वाले कीडों के साथ. कितने मजे में पानी के उपर चलते हैं ये कीडे? पास से देखो तो दिखेगा कि पानी इन्हें सहारा दे रहा है. मानो, पानी की एक पतली सी चादर तनी है, जिस पर ये कीडे चल रहे हैं. कुछ ऐसे ही कीडे हम भी बनाते हैं. उन्हें पानी पर टिकाते हैं. पानी की सत्य पर सूई और यूपिन तक तैरा सकते हैं हम. इसका कारण है पानी का प्रुष्ठ तनाव. अंग्रेजी में सर्फिस टेंशिल. प्रुष्ठ तनाव बनता है पानी के अनुओं, मतलब वाटर मॉलिक्यूल्स के आपसी आकर्शन से. और ये आकर्शन होता है पानी के अनुओं के ध्रुविय होने के कारण. पानी के अनु ध्रुविय क्यूं? इस बात को अच्छी तरह समझने के लिए देखें विडियो पानी अनोखा अनु. साबुन कैसे करता काम? इस बात को समझने के लिए इन कीडों की बात क्यूं? जानते हैं साबुन के ही साथ? देखा क्या हुआ? साबुन के चूते ही पिन डूब गये असल में पानी का प्रिष्ठ तनाव सहारा दे रहा था पिन को साबुन लगाते ही प्रिष्ठ तनाव कम हुआ और पिन पहले दूर गया फिर डूब गया यही है साबुन की खूबी वो पानी के कणों के बीच का आपसी आकर्शन कम कर देता है कम हो जाता है प्रिष्ठ तनाव और इसी खूबी का रिष्ठा साबुन के मेल हटाने की क्षमता से साबुन पानी के अणुओं के बीच का आकर्शन कम कर देता है जिससे पानी का पुष्ट तनाव मतलब सर्फिस टेंशन कम हो जाता है इससे साबुन के अणु कपड़े के हर रेशे तक पहुच जाते हैं दूसरा साबुन के अणु का पानी से दोस्ती करने वाला सिर तो पानी के कणों से जुड़ता है और उसका दुम वाला हिस्सा करता है तेल से प्यार तो दुम पकड़ लेती है तेल को जिसके साथ जुड़ा है मेल बस साबुन के एक तरफ जुड़ता है पानी, दूसरी तरफ तेली है मेल साबुन के अनू असल में मेल के हर एक कन को घेर लेते हैं, कुछ इस तरह जब हम बैली चीज़ों को साबुन से धोते हैं, तो मेल भी पानी के साथ निकल जाता है साबुन हमें साफ ही नहीं, स्वस्थ भी रखता है दिन भर कितने किटानू हमारे शरीर पर जमा होते हैं कास तोर से हाथों में साबुन कीटाणूं को धो डालने में मदद करता है अगर हम साबुन से हाथ धोई बिना खाना खाएं तो ये कीटाणूं हमें बिमार कर सकते हैं इसलिए शौचाले जाने के बाद, खेल के बाद और कुछ भी खाने से पहले अपने हाथ साबुन से धोकर साफ करें स्वस्त रहें चोट लगे तो भी घाव को साबुन और पानी से धोना जरूरी होता है एक बात याद रखें, सभी की टाणूं शरीर के दुश्मन नहीं, कुछ हमारे दोस्त भी इसलिए साबुन का जरूरत से अधिक इस्तेमाल भी अच्छा नहीं तो देखते हैं कैसे करता साबुन काम एक बार और हवा में तेलिये कन होते हैं, धूल मिट्टी उनके साथ चिपक जाती है और हमें और हमारे कपड़ों को गंदा करती है पानी और तेल साथ नहीं आते, आपस में मिलते नहीं साबुन पानी के प्रुष्ट तनाव को कम करता है साबुन का आनू एक तरफ से पानी को पकड़ता है दूसरी तरफ से तेल और तेल से जुड़े मैल को साबुन लगा कर हम कुछ भी धोई, तो पानी और तेलिये मैल साथ में बह जाते है प्रश्णों के जवाब खुद दूनने में बड़ा मजा है तो अब आप पता करो कि साबुन किस चीज से बनता है और क्या डिटर्जिन्ट और साबुन एक होते है एक तूझे को वो ना भाए पानी और तेल दूर रहे कभी पास ना आए पानी और तेल बरतन गंदे गंदे हाथ कपड़े मैले ना हो साफ पानी यूही बह जाए अड़े कंदगी साथ न जाए साबुन लेकिन बड़ा ही प्यारा दोनों को ले आए साथ एक तरफ से पानी पकड़े दूजी ओर से तेल का हाथ तीनों साथी बन जाए हाथ पकड़ कर बह जाए और हमको बनाए साफ झाल